हेलो स्टूडेंट, तो आज के इस वीडियो Lecture में हम लोग देखेंगे प्रश्नावली 6.2 में प्रश्न संख्या 6। तो हमने पिछले वीडियो जो है उसमें प्रश्न संख्या 5 तक कंप्लीट करा दिया है। अगर आप उसे देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ऑल playlist लिंक, ठीक है, आप उस पर क्लिक करके और देख सकते हैं सारा। सो आज के इस वीडियो में हम आपको प्रश्न संख्या 6, 7, 8 तीन क्वेश्चन बताएंगे और आइए हम लोग देखते हैं, इसको विस्तार से पढ़ते हैं और फिर समझ के इसे सॉल्व करते हैं। बहुत ही आसान क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पे पढ़ते हैं हम लोग, बोल रहा है कि आकृति 6.21 में, यानी इस वाले आकृति में, ठीक है, एक क्वेश्चन में ही दे रखा है, क्रमशः ओ पी, ओ क्यू और ओ आर पर स्थित बिंदु ए, बी और सी इस प्रकार है कि, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये हमारा त्रिभुज बना हुआ है, ठीक है, और इसकी यहाँ पे ओ पी भुजा है, ये ओ क्यू है और ये ओ आर है, और उस पर बिंदु ए, बी और सी इस प्रकार स्थित है कि ए बी समांतर पी क्यू है, यानी कि ये वाला जो रेखा है आपको दिखाई दे रहा होगा, ये वाला ए बी, ये पी क्यू के समांतर है। उसके बाद बी सी जो है, ये आपको ए सी जो है पी आर के समांतर है, है ना, यहाँ पे बोला है ना ए सी समांतर पी आर, तो सिद्ध करके दिखाना आपको कि ये जो बी सी रेखा है ये क्यू आर के समांतर होगा, राइट। तो सबसे पहले जो दिया हुआ है ना, सबसे पहले हम लोग ये लिख लेंगे कि चूंकि दिया हुआ है ए बी समांतर पी क्यू और ए सी समांतर पी आर है, तो सिद्ध करना है बी सी समांतर क्यू आर। और ये सब कोई ज़रूरी नहीं है दोस्तों, ठीक ना, हाँ आपका मर्जी कर रहा है तो आप यहाँ से भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो जो दिया हुआ है वो हम लोग लिख लेते हैं और जो सिद्ध करना है, है ना, कुछ इस प्रकार है हमारा। तो यहाँ पे हमने लिख दिया, ठीक है दोस्तों, जो यहाँ पर यहाँ से यहाँ तक जो दिया हुआ था वो हमने लिख दिया, और जो सिद्ध करना है यानी दर्शाइए यानी सिद्ध कीजिए, क्या सिद्ध करना है, बी सी समांतर क्यू आर, बी सी समांतर क्यू आर। अब देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो यहाँ पे दिया हुआ है क्या कि ए बी जो है पी क्यू के समांतर है, ये वाला जो आपको भुजा है, ये वाला रेखा, ये पी क्यू के समांतर है, तो यहाँ पे थेल्स प्रमेय लग जाएगा हमारा, है ना। तो थेल्स प्रमेय क्या कहता है, जब कोई रेखा किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर हो तो ये जो रेखा होता है इन दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करता है, है ना। तो यहाँ पे लिखेंगे प्रमाण में, प्रमाण भी कहा जाता है या प्रूफ कहा जाता है, ठीक है, बहुत ही आसान बताऊंगा। ये देखिए आप, यहाँ पे क्या दिया हुआ है, ए बी समांतर पी क्यू है, तो यहाँ पे लिखेंगे कि ए बी समांतर पी क्यू है, है ना। चूंकि देखे यहाँ पर, इसलिए थेल्स प्रमेय से, थेल्स प्रमेय से थेल्स प्रमेय से क्या हो जाएगा दोस्तों, थेल्स प्रमेय से हो जाएगा भुजाएं समानुपाती। कहने का मतलब है कि ओ बी बटा में ओ क्यू बराबर होगा ओ ए बटा में ए पी के, राइट। तो ये हम लोग लिख लेंगे यहाँ पर, ओ बी बटा में बी क्यू बराबर ओ ए बटा में ए पी, ओ ए बटा में ए पी के, राइट। ये हमारा इक्वेशन नंबर फर्स्ट हो गया, ठीक है। पुनः हम लोग देखें दोस्तों तो यहाँ पे क्या दे रखा है कि ए सी समांतर पी आर है, जो ये वाला है भुजा, ये वाला रेखा इस पी आर के समांतर है, है ना। तो लिखेंगे हम लोग पुनः ए सी समांतर पी आर, पी आर है, इसलिए थेल्स प्रमेय से, किससे, थेल्स प्रमेय से, थेल्स प्रमेय से क्या हो जाएंगे कि आपका संगत भुजाएं समानुपाती। यहाँ पे देखा जाए तो, तो संगत भुजाएं क्या क्या हो जाएंगी, अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ओ सी बटा में सी आर बराबर होगा ओ, ओ ए बटा में ए पी के, है ना। तो यहाँ पे लिखेंगे ओ सी बटा में C R, C R is equal to O A बटा में ए पी के, राइट। इसको समीकरण नंबर दो दे देते हैं। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों, सबसे पहले अगर ध्यान दिया जाए तो समीकरण एक और दो में यहाँ पे देखिए आर एच एस जो है आर एच एस के बराबर है, तो लेफ्ट हैंड जो होगा लेफ्ट हैंड के बराबर होगा, राइट। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, देखिए यहाँ पे ओ ए बटा में ए पी लिखा हुआ है, यहाँ पे ओ ए बटा में ए पी है। तो जब दायां पक्ष जो है दायां पक्ष के बराबर है तो बायां पक्ष भी क्या होगा, बायां पक्ष के बराबर होगा। तो हम लोग लिख देंगे समीकरण एक व दो से क्या हो जाएगा दोस्तों, ओ बी बटा में बी क्यू, ओ बी बटा में बी क्यू। तो हमने यहाँ पे लिख दिया दोस्तों ओ बी बटा में बी क्यू बराबर होगा किसके, ओ सी बटा में ओ आर के, सॉरी सी आर है ना हमारा, तो यहाँ पे सी आर हमने लिख दिया है, ठीक, ओ सी बटा में सी आर के। तो अब देखा जाए तो थेल्स प्रमेय के विलोम तय, यानी कि यहाँ पे फिगर देख लिया जाए थोड़ा सा दोस्तों, ओ बी बटा में बी क्यू बराबर है ओ सी बटा में सी आर के। तो संगत भुजाएं समानुपातिक कब होता है, तो जब ये वाला रेखा इस भुजा के समांतर, और ये कैसे होता है, तो थेल्स प्रमेय के विलोम से होता है, राइट। तो हम लोग यहाँ पे कह देंगे इसलिए थेल्स प्रमेय के विलोम से बी सी जो होगा क्यू आर के समांतर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, बी सी ये वाला जो होगा रेखा ये इसके समांतर हो जाएगा, ठीक है। तो यही था दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब आ जाते हैं हम लोग सेवन पे, राइट। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कह रहा है दोस्तों, बोल रहा है कि प्रमेय छः दशमलव एक यानी थेल्स प्रमेय का, ठीक है, प्रयोग करके, प्रयोग करते हुए सिद्ध कीजिए कि एक त्रिभुज की एक भुजा के मध्य बिंदु से, मान लीजिए कि ये हमारा एक त्रिभुज है ए बी सी, राइट, और यहाँ पे क्या बोल रहा है आपको, एक त्रिभुज की एक भुजा के मध्य बिंदु से, मान लिया कि इस त्रिभुज ए बी सी के ए बी भुजा का मध्य बिंदु यहाँ पे ले ले रहा हूँ और इस बिंदु का नाम दिया मैंने डी, राइट। मध्य बिंदु डी से होकर दूसरी भुजा के समांतर, मान लीजिए ये त्रिभुज का आपका दूसरी भुजा है, ठीक है, और इसके समांतर यहाँ से समांतर खींची गई रेखा तीसरी भुजा को समद्विभाजित करती है। अब इससे एक रेखा होके जा रहा है इस तरह, ठीक है दोस्तों, और मान लिया कि ये जो है बिंदु ई पर प्रतिच्छेद कर रहा है, है ना, ये वाला रेखा इस एसी भुजा को ई पर प्रतिच्छेद कर रहा है तथा डीई जो है इस बीसी के समांतर है। तो सिद्ध करना है कि ये वाला जो रेखा अभी ये मध्य बिंदु डी से जो होकर गुजर रहा है और इस भुजा एसी से होते हुए जा रहा है, है ना, या हम बोलते हैं कि इसको प्रतिच्छेद कर रहा है यानी काट रहा है, तो ये दो समान टुकड़ों में विभाजित कर रहा है, ऐसा सिद्ध करना है, ठीक। यानी कि एई का जो लंबाई है वो ईसी के लंबाई के बराबर है। कुल मिलाकर मैं ये बता दूं कि त्रिभुज एबीसी में डी ए बी का मध्य बिंदु है तथा डी ई समांतर बी सी है, तो सिद्ध करना है ए ई बराबर ई सी, ठीक है। यहाँ पे और बोल रहा है यहाँ पे कि याद कीजिए कि आप इसे कक्षा नाइन्थ में सिद्ध कर चुके हैं, मध्य बिंदु प्रमेय वाला आप सिद्ध ही कर चुके होंगे, राइट। तो ये हम लोग जो दिया हुआ है वो लिख लेते हैं। तो ये लिखेंगे हम लोग कि चूंकि दिया है, चूंकि दिया है, क्या दे दिया है दोस्तों, त्रिभुज ए बी सी में डी ए बी का मध्य बिंदु है, है ना, तो हमने ये लिख दिया, ठीक है। अब लिखेंगे कि डी ई समांतर बी सी है और डी ई समांतर क्या है दोस्तों, बी सी है, है ना। तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है तो सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है दोस्तों? यहाँ पे क्या बोला है कि सिद्ध कीजिए कि जो खींची गई रेखा है वो तीसरी भुजा को समद्विभाजित करती है, है ना, यानी कि समान भागों में विभाजित करती है। अर्थात ये वाला जो रेखा है इस भुजा को समान भागों में विभाजित करती है, यानी समान टुकड़ों में। ए जो है इसी के बराबर है, ऐसा सिद्ध करना है। ए बराबर ई सी, राइट। अब हम लोग लिखते हैं प्रमाण और इसे प्रमाणित करेंगे, राइट। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अब अगर देखा जाए तो डी ई समांतर बी सी है, ये वाला जो रेखा है इसके समांतर है। तो जब कोई रेखा किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर होता है तो थेल्स प्रमेय यहीं पर लग जाता है, है ना। तो यहाँ पे लिखेंगे कि चूंकि डी ई समांतर क्या है दोस्तों, बी सी है, सॉरी यहाँ पे समांतर देना है, डी ई समांतर बी सी है, इसलिए थेल्स के थेल्स प्रमेय से, थेल्स प्रमेय से आप यहाँ पे आधारभूत समानुपाती प्रमेय भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, राइट। या बीपीटी भी थ्योरम लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जब डीई समांतर है बीसी के, यानी ये वाला रेखा इस भुजा के समांतर है, तो ये दोनों भुजाओं को ये जो रेखा है समान अनुपात में विभाजित करेगा, अर्थात ए डी बटा में डी बी बराबर होगा ए ई बटा में ई सी के। तो यहाँ पे लिखेंगे हम लोग, इसलिए ए डी बटा में डी बी बराबर होगा किसके दोस्तों, ए ई बटा में ई सी के, है ना। अच्छा, ये जब बराबर होगा तो अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे क्वेश्चन में बोला है कि डी भुजा ए बी का मध्य बिंदु है, है ना। क्या बोला है, डी जो है भुजा ए बी का मध्य बिंदु है। जब डी ए बी का मध्य बिंदु होगा तो ए डी जो होगा वो डी बी के बराबर होगा, है ना। तो यहाँ पे लिखेंगे कि चूंकि डी ए बी का मध्य बिंदु है, ए बी का मध्य बिंदु है, मध्य बिंदु है, इसलिए ए डी जो होगा भुजा, ए डी जो लंबाई होगा वो डी बी के बराबर होगा, है ना। ए डी बराबर डी बी होगा। यहाँ पे देखिए, जब डी ए बी का मध्य बिंदु होगा तो ए डी बराबर डी बी होगा, ठीक है, वही हमने लिखा। अब यहाँ पे अगर इसको समीकरण नंबर एक कर दें तो क्या ए डी के जगह पे डी बी रख सकते हैं? क्यों? क्योंकि ए डी जो है डी बी के ही तो बराबर है, है ना। तो हम लोग लिखेंगे समीकरण एक से, समीकरण एक से, समीकरण एक से ए डी के जगह पे क्या रख देंगे दोस्तों, डी बी, राइट। और ये बटा में तो डी बी है ही, बराबर हो जाएगा ए ई बटा में ई सी के, ई सी। ये देखिए ये एक बार में कट जाएगा ना हमारा, तो ये एक बराबर क्या आ जाएगा, ए ई बटा में ई सी। अब देखिए ई सी को इधर भेज देते हैं, है ना, तो ई सी बराबर क्या आ जाएगा, ए ई। या आप इसको अच्छी तरह से लिखना चाहेंगे तो आप लिख सकते हैं या करके, या ए ई बराबर ई सी। और यही तो हमें सिद्ध करना था, है ना। देखिए यहाँ पर हमने क्या लिखा था सिद्ध करने के लिए, ए ई बराबर ई सी, यही हमने सिद्ध करना था, तो सिद्ध हो चुका है हमारा। तो यहाँ पे लिख सकते हैं आप इति सिद्धम या हेंस प्रूव्ड, ठीक है, इति सिद्धम। बहुत ही आसान क्वेश्चन था दोस्तों। चलिए अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आगे वाला क्वेश्चन देखा जाए, क्वेश्चन नंबर आठ, राइट। तो ये कुछ इस प्रकार है हमारा। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है दोस्तों, प्रमेय छः दशमलव दो का प्रयोग करते हुए सिद्ध कीजिए कि, यानी कि थेल्स प्रमेय का विलोम का, है ना, इसका प्रयोग करना है। सिद्ध क्या करना है हम लोगों को दोस्तों, एक त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा तीसरी भुजा के समांतर होती है। आपको ये सिद्ध करना है दोस्तों थेल्स प्रमेय का विलोम का प्रयोग करते हुए कि किसी त्रिभुज, यानी मान लिया कि ये त्रिभुज है हमारा ए बी सी, राइट, और इसके किन्हीं दो भुजाओं के मध्य बिंदुओं, यानी मान लिया इस ए बी भुजा का मध्य बिंदु डी है और ए सी भुजा का मध्य बिंदु ई है, राइट। मध्य बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा, है ना, यहाँ पे देखिए मिलाने वाली रेखा, इन दोनों मध्य बिंदु को मिला देते हैं हम लोग तो एक हमारा रेखा खंड बन जाएगा या रेखा कह देंगे, है ना। ये वाला रेखा इस भुजा के समांतर होती है, है ना, ऐसा सिद्ध करना है, यानी तीसरी भुजा के समांतर होती है, ये भुजा के समांतर होती है, ऐसा आपको सिद्ध करना है। तो अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, लिखेंगे हम लोग कि चूंकि दी, दिया हुआ है त्रिभुज ए बी सी में डी ए बी का मध्य बिंदु है और ई ए सी का मध्य बिंदु है, तो इतना ना लिख के आप डायरेक्ट भी अगर थोड़ा सा और भी बुद्धि अगर यूज करना चाहते हैं तो उस तरह भी लिख सकते हैं कि त्रिभुज ए बी सी में डी तथा ई भुजाओं ए बी व ए सी का मध्य बिंदु है। तो सिद्ध करना है डी ई समांतर बी सी है, राइट।
तो हमने ऐसा लिख दिया दोस्तों, ठीक है। अब उसके बाद जब डी और ई इस ए बी और ए सी का मध्य बिंदु है, तो मध्य बिंदु है तब ये भुजा को समान दो टुकड़ों में विभाजित करेगा, अर्थात ए डी बराबर डी बी और ए ई बराबर ई सी, ऐसा होगा ना। तो यहाँ पे इसका अर्थ क्या निकलेगा, तो यहाँ पे बोलोगे अर्थात अगर यहाँ पे थोड़ा सा अगर खाली आप लिख दे रहे हो तो काम बन, बन जाएगा आपका, है ना। ए डी बराबर क्या हो जाएगा, डी बी, व ए ई बराबर क्या हो जाएगा, ई सी हो जाएगा, राइट, ई सी होगा। तो सिद्ध करना है, यहाँ पे लिखेंगे तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करके दिखाना है दोस्तों, कि डी ई जो है बी सी के समांतर होगा, राइट। क्या होगा, डी ई समांतर बी सी होगा, है ना। तो ये चीज़ लिखेंगे यहाँ पर, D E is parallel to क्या हो जाएगा, बी सी, ऐसा आपको सिद्ध करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग प्रमाण डाल देते हैं, बहुत ही आसान प्रमेय है दोस्तों, ठीक है। हाँ, कोई फिर भी अगर मिस्टेक होता है तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बोलिए, है ना, मैं आपका ज़रूर हेल्प करूँगा, राइट। अब यहाँ पे देखिए कि सबसे पहले कि चूँकि क्या दिया हुआ है कि ए डी जो है डी बी के बराबर है, है ना। तो यहाँ पे लिखेंगे कि चूँकि दिया है ए डी बराबर है डी बी के, किसके, डी बी के। अब बताइए डी बी के साथ एक का गुणा होगा कि नहीं होगा, ऑब्वियसली होगा। तो ये डी बी को गुणा में है, इधर आएगा तो भाग में, यानी कि या करके खाली हम लोग लिखेंगे ए डी बटा में क्या हो जाएगा, डी बी, राइट। और ये इधर किसके बराबर होगा, एक के, इसको समीकरण नंबर एक कर दीजिए। तथा ए ई बराबर क्या दिया हुआ है, ई सी, तथा ए ई बराबर क्या दिया हुआ है, ई सी, है ना। और देखा जाए तो ई सी भी तो एक के साथ गुणा है, ठीक। तो इसी भाग में गुणा में है, इधर आएगा तो भाग में, तो या करके लिखेंगे हम लोग ए ई बटा में ई सी बराबर हो जाएगा किसके, एक के। इसको भी समीकरण नंबर दो दे देंगे। अब देखिए एक एक के बराबर है तो ये वाला इसके बराबर होगा, है ना। फिर से ध्यान दीजिए, एक जो है एक के ही बराबर होता है ना, तो ये वाला इसके बराबर हो जाएगा। तो बोलेंगे समीकरण एक व दो से, समीकरण एक व दो से क्या हो जाएगा दोस्तों, ए डी बटा में डी बी, ए डी बटा में डी बी बराबर होगा किसके, ए ई बटा में ई सी के, राइट।
और देखा जाए तो ए डी बटा में डी बी बराबर ए ई बटा में ई सी। अब यहाँ पे फिगर देख लिया जाए, ए डी बटा में डी बी बराबर है ए ई बटा में ई सी के, यानी जब संगत भुजाएं समानुपाती होती हैं तो ये वाला रेखा इसके समांतर होता है, है ना। और ये कैसे होता है, तो थेल्स प्रमेय के विलोम से, राइट। तो हम लोग कह सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे लिख सकते हैं ना, आप लिख लीजिएगा जगह देख के। इसलिए थेल्स प्रमेय के विलोमता, इसलिए थेल्स प्रमेय के विलोम से, विलोम से क्या हो जाएगा दोस्तों, ये जो डी ई है वो बी सी के समांतर हो जाएगा, राइट। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे हम लोग, डी ई समांतर बी सी, और यही तो सिद्ध करना था हमें, है ना। तो यहाँ पे प्रूफ्ड आप लिख सकते हो, राइट। चलिए, तो उम्मीद है ये आपको समझ में ज़रूर आया होगा, और मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, ठीक है। और देखना मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों, आपको कैसा लगा वीडियो ज़रूर मुझे कमेंट में बताइए, और हाँ, किसी भी प्रकार का दिक्कत हो तो आप हमें कमेंट करके बोलिए, मैं आप ज़रूर सोल्व करके यथासंभव आप तक वीडियो ज़रूर प्रोवाइड कराऊंगा, है ना। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।